आपलला की न आतर ब्रेडफ गिंड़ा केत्वार्टॉ फैसरी और सब्सक्राइब हे घाच्पून का है आज आज आपन बनाना रहोत पालग पनीर कटले एकदम हेल्थी और जिफिन रेशिपिस बगाया चासती तो माला कमेंट बॉक्स मदे नकी सांगा आज आज आपन बनाना रहोत पालग पनीर कटले एकदम हेल्थी और जटपटना और होनस तुमाला कायाला असल की किती हेल्थी आसती है तर चला लगेस रेशिपिला सुर्वात करें तर पालक पनीर कटलेट बनना साथी लागनार साहित्य मी तुमाला सांगते इते मी एक बाउल पालक बारिक चिरून गेत लेला है अर्धी वाटी इते मी पनीर बारिक किसुन गेत लेला है एक मिडियम साइज सा बटाटा उकडून तो मी इते किसुन गेत लेला है हाफ टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट गेत लिया है इते एक चोटी वाटी मी ब्रेड क्रम गेत लिया है त्याच वाटी चा मापाने अर्धी वाटी मी बेसन गेत लिया है तेल गेत लिया है सविनुसर मीट, हाफ टीस्पून हलत, हाफ टीस्पून धने पाउडर, हाफ टीस्पून जीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल तिखड, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, हाफ टीस्पून चाट मसाला, थोड़ी शी कसूरी में थी इते गेतले लिया है, तद सला लगेच रेसिपी ला सुरुवात करूया एक बाूल घेतलेला है अथा तैचला मधे मी शरोप्रथम पालक आड़ करते पालक अपन 12 चिरुण गेतलेला है तैमाधे आथा मी पनिर आड़ के लेला है सगे पदर ते फटाफट आड़ करा बटडा आड़ के लेला है किस लेला तचान था ब्रेड कम आदे मैं 1 अधाफ अद करते लागला था अपना आध करूया बेशन गेत लेला आये तेमी तुम्हाला जा कॉन्फलोर आड करते तुम्हीं कॉन्फलोर टाकू शकता जिंजर गार्लिक पेस्ट लान मुलाना नोको असेल तुम्हीं नाही टाकल तरीही चालेल आता मी सर्वा मसाले आड़ करते हला दाड़ के लेली आहे धने पाउडर, जीरा पाउडर, लाल तिखट, गरम मसाला, चैट मसाला, सवी नुसर मीट आनी कसुरी में ती आता अपले ले इता आड़ कराईची आहे तती आधे हाता और में कुस करून ती तैचा म उरलेला ब्रेड करम होता तो इते आड़ करते हामी घरीज बनो लिला है तुम्ही सुद्धा बनो शकता ब्रेड गरम करून तेचे तुकडे करून मिकसर लाला ओले कि ब्रेड करम तयार होतो आनी तो स्टोर करून रातो तो तुम्ही आधिस जरासा बरनीत बनावन भरून तर तुम्हाला सकाई सकाई गडबड तुम्ची होनार नाई बटाटा सुद्धादा तुम्हा सकाई उकड़ून उकड़त बसला वेल असल था आधिस रात्री उकड़ून ठेवला तरीज चालेल यहाँ चोटा-चोटा गोश्टिन मुले अपलेला टाइम वाच उता एतो सकाई चा आता तुम्हा इते बगुशकता मी इते व्यवस्तित असा गोळा करून गेतलेला आहे आता आपले कटलेट बनवाएला ते सगे मिश्रन एककत्र जालेला आयेत आता आपन कटलेट बनवाएला शुरुवात करूया आता आपन कटलेट बनवाएला शुरुवात करूया तो इते मी आताला तोड़ा तेल लाउन गेतलेला आहे अटा आपलेला गोले गया चाहेत, तों मेला जो आकर चे कराय चे त्या कराय चे तुमी करू शकता, आथा मी इथे एक आपला कटलेट रेडी आँए, तों मी दुसरा त्यार करते आता इथे मी अजुने एक छोटा गोला गेतले ले आहे तुम्हे लान मुला ना अशा पद्धती ने सुद्धा देऊ शकता आता हेला मधुन प्रेस कराई जा मज़े तो अशा एकदम चप्टा असा बिस्कीटा सरका होईल जो तो अपन शेलो फ्राइ करू ना तो अशा प्र आता इथे आता पैन गरम करण में ताचा तेल आड खेलीला थे तेल सगेगरे स्प्रेड करू घयात्या है आता आपने कटलेट शालो फ्राह करून घयाएचा आता अजा करण में थोड़ी मधे जागा सोड कर्ण कटलेट कर्ण करते जोड़े माउथिल तेवले सायड करा थ आपन चेक करूं भगवया और तुम्ही बगुशक्ता मित्रानो आपने कटलेट चांगला गोल्डन कलर आलेला है त्यामने आता सगे कटलेट पल्टी मारून गेवया करपु आईचे नाईए त्यामने गैस लो मिडियम फ्लेम वर ठेवा करन पालक आए त्या करपला तक कडवट लगती त्यामने गोल्डन कलर आला कि आपन ते पलेट मादे सर्फ करूं गया चाहित आता दुसरा साइड ने सुद्धा चांगले गोल्डन ब्राउन जाले आपने कटलेट कीज आपने पलेट मादे काड़ूं गया चाहित तर इते तीन मिन्टा जाले ले आए अथा आपन चेक करूं बगविया और तुम्ही बगवू शकता मित्रा नो अपले कटलेट ला प्रॉपर असा कलर आले ला है और इते व्यवस्तित फ्राई जाले ले आए अथा आपन हना पलेट मादे सर्फ करूं के विया और बाकी सु वेगवेगड़े आकारा चे तुम्ही बनो शकता इते मी गोलाकार हा बनाव लेला है इते हा मी थोड़ा बिस्कीटा डाइप माजासा थीन लेयर चा बनो लेला है तेमें तो अजुन कूरकुरी थोतो तुम्ही एकदम छोटा साइच्चे सुधा बनो शकता कुटला ही साइ पिन रेसिपीज हवे आसेल तरी सुधा मला कमेंड मदे नकी सांगा केकेज की चनला लाइक शेर और सब्सक्राइब कराया विश्रू नका धन्यवाद